आज का क्लास छूट या डिसकाउंट के ओपर है ब supremacy रेलबे के अगर हम कोस्चन को देखते हैं तो छूट या डिसकाउंट पर अगर 2006 से 2015 रोख जाए सवाल नहीं आया थे लेकिन, इसका मतलब यह नहीं है कि ये चेप्टर कुछ कम उबॉर्टेंच है क्योंकि नहीं आई यह कभी नहीं आप बोल सकते हैं कि आपके एक्जाम में अच्छे लेवल पे डिसकाउंट पे सवाल नहीं आएंगे इसके लिए तैयारी आवश्चक है लेकिन मेरी विवर्स्ता यह है कि अगर मैं 2005 से 2014 तक देखता हूं तो केवल चार या पांच सवाल ही मिलते हैं डिसकाउंट पर जो पूछे गए थे तो आप भी समझते हैं कि इतने कम सवाल किसी चैप्टर के हर एंगल को कवर करने के लिए प्रयाप्त नहीं है तो जिसके लिए मैंने इसके साथ एससी के सीएचेसल मतलब इंटर लेवल के जो एक्जाम्स हैं उनके सवालों को भी सब्लिट किया है जिससे डिसकाउंट के हर तरह के सवाल को आप करने में सक्षब हो जाएं तो इसके लिए इसमें जो है चार-पांच शुरुआती जो सवाल है वो रेल्वे से पूछे गये थे बात बाकी जो है सारा कस हमने एससी सीएचेसलिया एंडीसी लोर डिविजन के जो जो रेल्वे के समक अच्छे हैं उसको लिया हुआ है तो चलिए पहले बेसिक्स के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं फिर क्लास शुरू करते हैं मेरा एक खुद का मानना है कि अगर किसी चीज के बेसिक्स के बारे में बहुत सारी बातें किया जाए तो आपके समझ में कम आता है कन्फ्यूजन को जारा बहाता है इसलिए वह दिखे मैंने यहां कुछ लिखा ही नहीं मैं छोटे शब्दों में कुछ बोलूँगा जो हम बड़े आसानी से समझ सकते हैं जैसे समझ लीजिए मैंने 10 रुपे का कोई समान खरीदा 10 रुपे का कोई समान खरीदा अब जो मैं खरीता हूं मैंने पैसे दिये समान को लिया उसका तो नाम क्या बोलते हैं क्राय मुल्ले या कॉस्ट प्राइस मैंने अपने जेब से जो पैसे निका दे उसके एवज में मेरे को जो समान मेना उसे क्रेब बुले बुला गया अब मैंने उसे बारा रुपे में किसी और को बेचा तो बारा रुपे में बेचा तो दस रुपे से कितना जादा लिया दो रुपिया जादा लिया और ये बेचने की क्रिया का मतलब क्या हुआ मैंने जिस समान को खरीदा खरीदा था किसी और को दिया और उससे पैसे दिये तो उसने मेरे को पैसे दे दिये तो मुझे लाब कितना हुआ दो रुपया लाब हुआ तो देखो 12 से हमने क्या घटाया 10 को घटाया ठीक है तो मतलब विक्रे मुल्ले से क्रे मुल्ले को घटाया अब देखो ये 10 रुपे का माल खरी रहा अब दूसरा केस ले लो और किसी को मैंने 9 रुपे में बेचा क्योंकि कोई खरीदने को त्यार नहीं था मैं डढ़ गया यार मेरा पैसा फस जाएगा तो एक में बोला चलिया मैं 9 रुपे में लेता हूँ तो मैं उसे 9 रुपे में दे रही है अब देखो 10 रुपे जेब से लगाया अब मिला जेब में कितना 9 रुपे कितना कम है एक रुपे इसको बोलते हानी या लॉस तो हानी या लॉस भी देखो मापा जो जाता है वो किससे मापा जाता है क्रे मुल्ले से क्यों मेरी लॉँ हानी कितनी विया एक रुपे हुई तो मैं किससे किसको घटाया 10 रुपे को जो खरीदा था मतलब क्राय मुल्ले से 9 रुपे में बेचा विक्राय मुल्ले को लेस किया तब मतलब देखो जोड़ने वक्त भी क्राय मुल्ले से जोआ जाता है घटाते वक्त भी क्राय मुल्ले से घटा जाता है तो हम इस चीज़ को आप एक दो बार खुद बनी मन भोलके अगर आप इस चैप्टर में पहली बार आ रहे हो, बहुत चीज़े बातों को बुल चुके हो, तो ये जान लेना, लाभ और नुकसान, ये क्रैमुले के उपर ही इसका कल्कुलेशन होता है, क्रैमुले को बिना जाने आप लाभ हुआ या नुकसान हुआ, इस बात को आप कभ भी पता लगा ही नहीं सकते है, ये एक चीज़ हो गए, अब आते हैं छूट के उपर, देखो दुकान में, एक समझ देजे कि एक कोई समान रखा हुआ है, मिठाई का डबा रखा हुआ है, उसमें लिखा हुआ है सौ रुपे, और दुकांदार बोलता है, दस परसेंट डि लिखा है, वो अंकित है, अंकित मुल्य मतलब दुकांदार से आप कुछ नहीं रहे, उसको उपर लिखा हुआ है, तो उसको बोलते हैं, मैक्सिमम लिटेल प्राइस या MRP, अब आप बोलते हैं कि, दस परसेंट का छूट का था, आप दुकांदार को बोलो, या नहीं है, पैसा नहीं दे सकता, या कुछ तो कम करो ना, अल्टिमेंटली दुकांदार बोलता है कि, चलो 15% तुमें चूट देता हूं, तो 100 रुपेस में 15% चूट मतलब 15 रुपया घटा कि, 85 रुपय में वो समान आपको मिलता है, देखो, यहां पे चूट किसके साथ जुड़ा अंकित मुले पे, आपको पता नहीं होता है, इसमें दुकांदार ने उस चीज को कितने रुपय में खरीदा था, दुकांदार को लाब हो रहा है या नुकसान हो रहा है, हो सकता है, दुकांदार ने 90 रुपय में खरीदा था, चुकि वो मेट्रेल नहीं भीक रही थी, इस मुल्ले के उपर हम छूट की का कल्कुलेशन करते हैं लाभ हानी का कल्कुलेशन हम किस पर करते हैं हम करते हैं क्रै मुल्ले पर और छूट का जो कल्कुलेशन है छूट की जो गनित है वो किस पर होती है अंकित मुल्ले पर और देखो इसके साथ मेरे को तीसरा कुछ भी नहीं बोलना है क्योंकि हम चैप्टर में चले जाएंगे बस यही दिमाग में रखना है फिर से दो रहता हूं लाब या नुकसान जो है प्रफिट या लॉस है उसका बेसिक क्या होता है क्रे मुले कितने में ख़ई जा गया है उसी से इसे निकाला जाता है उसी तरह छूट जो एप करता हूं यह दो पॉइंट आपनों के सामने काफी ज्यादा क्लियर हो चुकी है आए पहले सवाल से शुरू करते हैं किसी टेलीविजन का अंकित मुल्ले 24,000 होते हैं ठीक है ना मतलब अंकित मुल्ले का मतलब है टीवी सेट के ओपर लिखावा है 24,000 है एक खुद्रा ब्यापारी ने क्रमा शार बीस परसेंट था दस परसेंट एक क्रमागत छूट पर खरीदा अब जब इसको समझें या यह मामला क्या है जैसे समलों की कोई चीज सौ रुपे का है तो आप बलोगे और दस को जोड़ देंगे तो तीस परसंट का चूट करते नो बुएसा नहीं होता है जयसे सौ रुपिया होता तो बीस परसंट चूट मिलता मतलब वीस परसेंट मिल जयता तो उसका दाम क्या हो जाता तो सौ से बीस घृट आए असी का आप 10% करोगे तो कितना होगा आठ रुपिया होगा तो असी से आठ रुपिया करोगे तो बहत्तर रुपिया तो उसको छूट कितना मिला देखो बहत्तर रुपिया मतलब 100 से कितना घटा है 28 रुपिया का छूट मिला मतलब 28% छूट मिला जबकि यहां देखो 20 और 10 जोर देते तो 30% इसके लिए इसका एक formula भी है अब देखो formula से वह आप कर सकते हो और desi method से भी कर सकते हो अब अगर desi method से करना है तो थुरा simple होता है formula से करना होता है वो भी simple होता है formula के ओपर भी आगे चलके हम ने दिखाया है हमकर करते हैं लेकिन अभी हम जड़ा देशी में जड़ से करेंगे कि चीज़ें बहुत जल्दी जड़ से समझ में आ जाए देखो यह देखने में इतना है बहुत कम वक्त लगता है देखो यहां 24,000 है 24,000 में 2 सुनना छोड़ो पहले तो 240 हो गया अब देखो 240 का 20% क्या होगा तो हम सीधी बोलते ना 24,000 दुनिया 48,000 देखो 24,000 दुनिया 48,000 लिगा 2 सुनना उतार दिया इसको लेस कर दिया, 19,200 हो गया, 19,200 में भी देखो यहां 2 सुनना में फिर छोड़ा 19,200 का 10% क्या होगा है, 1920 एक सुनना अठ जाएगा, तो 19,200 से 1920 तो यह मतलब हमने कितना लेस किया, यहां देखो 20% लेस किया हमने, ठीक है न, और जब 19,200 आया, 19,200 से हमने कितना लेस किया, 10% लेस किया, तो हमारा आंसर भी कर गया तो यह जो है, यह किसी फर्मूला से easiest method है, जब तुम्हारा जैसे 24,000, 25,000, मतलब यहां पर अगर 24,282 होता, ठीक है न, सपोस्थ 24,282 करके कोई figure होता, तो फिर मैं तुम्हें बोलता यार, तुम देशी methods में मत जाओ, ठीक है न, यह अगर figure होता, ठीक है न, यह कोई answer नही तो यहां पर तो आपको देखो 17,280 रूपी answer है, तो कहने का मतलब यही है, कि आप इस देशी method को अपनाए, यह आपको जल्दी कर देता है, और चीज़े आपके control में रहता है, तो जब भी क्रमागत छूट के बारे में तब यह दिमाग में चीज़ आया होगा, आगे तो हमारा concept जो इसके उपर clear हो जाएगा, और देखो इस तरीके में जो बोलते हैं, जिसमें हमने कहीं पर भी आपका इसका इस्तेमाल नहीं किया है, शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया है, इसके लिए हम क्या बोलते हैं से steps omit method, चलिए अब next सवाल, आईए जड़ा देखे हैं कि इस तरह के सवाल जो हैं, ये रेलवे के सवाल हैं, इस तरह के सवाल को हम कैसे हम इस पर करें, क्या करते हैं, steps omit method में करें, क्या बोलता है, यदि अंकित मुले, लागत मुले से 30% अधिक हो, तो भाया, एक्स लेने की ज़रत नहीं है, हम मान लेते हैं कि लागत मुले क्राय मुले, cost price 100 रुपया है, बोलता है 30% अधिक, ज्यादा बढ़ा के अंकित मुले होगा, तो 30% 100 रुपय का 30% कितना होगा, 30 रुपया होगा, बढ़ा के दाम लिखा तो ये क्या हो गया, 130 रुपया हो गया, ये क्या है, MRP हो गया है, ये MRP हो गया, और ये क्या है, और बोलता है उस पे 10% की छूट दिया अब 130 रुपे पे छूट कितना दिया 13 रुपिया छूट दिया तो उसने दुकानदार ने कहां से कितना लिया 117 रुपिया लिया अब 117 रुपिया लिया और उसका खरी द्वाव कितना था 100 रुपिया तो नफा कितना हुआ, प्रॉफिट कितना हुआ, सतरा रुपिया हुआ, मतलब सौ रुपे पे हिसाब है, तो सतरा परसेंट हुआ, तो देखो इस तरह के मैत को बिना एक्स लिए फटाफट किया जा सकता है, और मैं पहली बार नहीं कर रहा हूँ, जो भी छात्र है, इसको ज आप सिंपल मैथेट्स में जाएं, क्योंकि देखो या बड़ा सारे है, सौ रुपिया है, चलो तीस परसेंट बोला है, लागत मुले से जादा है, तो आप क्या कलम लगा होगे, नहीं भी या, सौ के साथ तीस जो और दिया, एक्सो तीस, दस परसेंट की छूट है, एक्सो तीस से तेरा रुपिया घटा लिया थे, एक्सो सत्रा रुपिया, अब सौ रुपिया तो खड़ी दे भाव था, तो सौ रुपिया हटा दिया उसमें से, तो सत्रा हुआ तो सत्रा परसेंट लाग हुआ, अब टीक मार के निकल गया, तो ये जो चीज है, इसको जरा करो, क् आज के डेट में एक्जाम कोस्चन बनाना ही आपका कोई तीर मारने वाला काम नहीं होता है बलकि वक्त पे कोस्चन को बनाना वो असल में तीर मारने वाला काम होता है तो चली हमने एक सवाल पर चलते हैं देखिए क्लास के शुरुवात में ही मैंने बोला हुआ था कि मैंने एक डीडी अकाडेमी का एक एप है और जिसको मैं एक स्वेंग संपूर्ण एप बोल रहा हूं और इसके बारे में आपको भी जानना जरूरी है क्योंकि ये पेड भी है फ्री भी है दोनों है इसमें कुछ चीजों पर पैसे लगते हैं कुछ चीज एक दम फ्री है जो आपके तैयारी में काफी जादा हेल्फुल होगा तो ये एप कहां मिलेगा सबसे पहले आप अपने मॉबाइल के प्ले स्टोर में चले जाएं वहां पर जैसे मैंने लिखा हुआ है डीडी अकाडेमी टाइप क इसे ही इंस्टॉल करेंगे आपके पास देखेंगे कि ये एप इंस्टॉल हो जाने के बाद उसको जैसे क्लिच करेंगे आपके पास आएगा देखिए ये इसमें देखे एक study zone है, मतलब यहां सारी पढ़ाई के courses available है, यह देखे payment zone है, जो जो course को pay करके आपको करना है उसके लिए payment zone है, यहां DVD course है, तो चलिए हम पहले हम पकड़ लेते हैं कि हम study zone को click करते हैं, इस study zone को हमने click किया देखे, यह मेरे, मेरी कलपना में यह एक university की रूप है, जो DG academic university, मैं तो कभी university नहीं बना सका, तो सोचा कि चलो एप में ही बना लेते हैं, तो उसमें देखो यह अब जैसे इसको click किया, यह सारे courses दिख रहे हैं, basic math की course, UP police की course, railway, ALP plus NTPC full course, free SSC serial की आ रही है, SSC, GSC, HSL की bank की सारी courses है, अब इसके अंदर में भी, इसके अंदर में देखो free course और paid course एक ही साथ है, और यह किसी अप में नहीं मिलेगा, इतना विश्दित नहीं मिलेगा, इसका मैं भरोसा आपको दिला सकता हूँ, तो चलिए जबा देख लेते हैं कि आगे माजिरा क्या है, अब पहला है, कि मेरी एक सोच है दोस्त, मेरा क्या सोच है, कि अगर quality study, कैसे हम किसी चीज को perfectly कि एक्जाम हाल में कभी मुझे धोखा नहीं हो, यह काफी जरूरी है, तो देखिए, मैंने अपने जीवन में काई कि मैं सबसे ज़्यादा बुजर्द तो नहीं हूँ, नहीं बोलूगा मैं, क्योंकि मैंने पता भी नहीं कि इतने लोग हैं इसमें, लेकिन जब भी देखत हूं, किसी और का उन से तो बुजर्द जरूर हो, तो फिर मैंने इन पढ़ाते पढ़ाते बच्चों को जो है, मुझे जो दिखा, कमजोर अगर छातन है, थोड़े से पढ़ने में कमजोर है, या आपका एक्जाम मिस हो रहा है, और मैत के चलते हैं, तो क्या करना है आपको पहले एक मैत को पढ़िए, पूरा वीडियो ने एक मैत को जानिये, फिर उसके उपर एक या दो सवाल खुद लगाईए, फिर टाइमली डिविजन कीजिए, ठीक है न, बोलना बड़ा असान है, नया चीज़ मैंने कुछ नहीं बताया, लेकिन आज की दिन में जैसे आपक समझ गया, लेकिन जब लगाने गया, तो सब आप नहीं लग रहा है, कारण क्या है, कारण यहीं है कि आपने उस पे पैक्टिस नहीं किया, सबसे सुन्दर अवस्था क्या होता है, देखो दोस्त, एक मैत को जानो, फिर उसके उपर पैक्टिस करो, तो कहने का मतलब अगर म में कमजोर चात्र हूँ, तो सबसे पहले ज़ूरत है, मेरे को दस मैत एक साथ नहीं सिखाए जाए, क्या है कि दस मैत सिखने के बाद दिमाग में सारा चीज़ रखने के बाद नहीं होता है, मेरे को अजीब लगता है दोस्त, एक दो आप किसी डांस क्लास में चले जाओ, पहले आपको एक स्टेप सिखा जाता है, उसमें प्रैक्टिस करवाया जाता है, उसके बाद दूसरा स्टेप, इसलिए डांस क्लास में सबको मज़ा आता है, हमसे मुझसे नहीं हो रहा है, ये बाते नहीं चलती है, ठीक है न? अब लेकिन मैट के किसी क्लास में हम जाते हैं, तो सर को उसका वक्त ही नहीं है, डेर घंटा में आपको पढ़ाना है, अगर सर एक मैट लिखके दिये, अब बोले कि भीया, तुम आब इसके उपर चलो, एक मैट तुम कुद बनाने के लिए दिताओ, देके वो करे, तुम दो साल में भी खतर नहीं होगा, लेकिन साथ साथ में एक सच्चा ये भी है, कि दो साल में वो क्लास जो तैयारी होगा, वो आप कितने भी कंजोर है, मैट सिख लेंगे, इसे खुद दिल से सोचो यार, तो फिर मैंने सोचा कि चलो, मेरे को तकर मैं भी क्लास लेता, बात है, कि मैं 12 घंट की तो क्लास नहीं कर सकता किसी के साथ, तो फिर मेरे को एक चीस्ता और जरूर करना होगा, कहीं तो मैं ये व्यवस्ता करूँ, कि जब लड़का एक मैत सिखता है, तो उसके साथ खुद वो एक मैत या दो मैत लगाता है, उसी कंसेप्ट के उपा, तो जब अब वो खुद लगाता है, तो अब उसे पता चलता है कि उसको क्या गलती है, क्या समझ में नहीं है, और उसी वक्त उसको कोई हाथ खामने वाला भी होना चाहिए, कि अगर जब नहीं लग रहा है, तो मतलब है वीडियो सुनने के बाद भी उसके कंसेप्ट क्लियर नहीं ह होते हैं, तो कोई चाहिए उसे बता दे के भीया तुम्हारी गलती है, तुम्हारी सोच यह गलती है, इसको ऐसे नहीं ऐसे करो, तो मैंने इन चीज़ों को इस एप के अंदर में डाला है, जो मैं अब भी आपको बताने वाला हूं, तो सही में अगर कुछ करना चाहते हैं, तो मेरे को लगता है कि ये तरीका जुड़ है एक काफी अच्छा तरीका है फिर टाइमली रिविजन हाँ भी या रिविजन की बात करते हैं में सही देखो हम रिविजन कम करते हैं हम आगे की तरफ बरती वे चलिए आते हैं जो अपने आत में एक मुसिबत का जरिया मिन जाता है चलिए दूसरे हाते हैं रिविजनिंग की तरफ रिविजनिंग की थियोरी को समझना जोरी होता है अगर ये कैसे हो रहा है क्योंकि तरफ बदी के उपर रिविजन काफी जोरी है उनी कोस्टिन के उपर उससे कुस्टिन नहीं होना चाहिए उसी पर होना चाहिए तो फिर क्या होता है वो करसे कमाने साह आता है साह साथ में एक guidance की तो वही तो होने वाला इसलिए आप देखेंगे एक मज़े की बात मैं आपटर नहीं बोलता हूँ आप उस पे नहीं लगाते हैं और चुकि यह नहीं है इसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है अब जीके की बात करते हैं बड़ा आसान सब्जेक्ट है लेकिन बुलते हैं बड़ा विस्तित है मैंने सोचा कि अब चलो मेरे के एप में ऐसा भी कर दूना कि सागर को गागर में भलने यह कैसे संभा है दोस्त अगर किसी भी एक्जाम में एक नॉर्मल यूपी पूली मत पूलिस के नौकरी में भी आपको दो हजार से उपर आपकी पास होना चाहिए ऐस जैसी चक तो मैंने आपको समझा दिया हाथ में थमा दिया है बोला कि भीया रट जा कोई तो बताए रटे कैसे इधर से रटता हूं उदर से निकल जाता है कोई तो तरीका मुझे बताए कि मैं कैसे रटू की निकल गया हुआ चीज भी मेरे पास पीछ से रह जाए तो इसको भी वेने आप में लिए हुआ है चलिए हम कैसे करते हैं जरा समझ लें अब जैसे मैंने बोला था कि आपको दिखाया था कि मैंने कि क्या है अब इस Эप में सपोर्स अब बेसिक मैड की कोस को आप क्लिक करते हैं तो देखे यहां पे फ्री वीडियो है यह देखो, पहला दिन है, यहाँ पर कोर्स है, मतलब अगर आप फ्री में पर रहे हैं, मेरे किसी भी paid service का आप नहीं लेते हैं, तो भी आपका routine बना हुआ है, पहला दिन क्या परेगे, fraction 1, fraction 2, बिन्न का part 1, बिन्न का part 2, यह भीट्यों आप यही पर देखनें चाहिए, आप घूना पड़ता है और यहां पर ढूना नहीं पड़ता है अब देखिए ृब जो हाता है कि उन्हों पैसे दिए सब्सकिक बात करता हूं कि आपकी मैथ में कमजोर हैं तो सबसे पहले जो होई है आपकी कमजोरी मतलब जैसे भिन्न का जोर गुना भाग घटाओ दसमलाओ का घात घातां का समिकरन का वर्गमूल घंदमूल का भागा देना यह बहुत सारी प्रत्रियां हैं जिस पे आपको सिध्ध स्थोना होगा यहां तो वीडियो देखा जो वीडियो आपको यू देखो यहां नहीं होता है यहां है जैसे ही आप खलिक करते हैं तो फिर हो सकता है कि यही वीडियो यहां पर आता है लेकिन मैंने क्या बोलावा था एक quality study में क्या होगा है यहां क्या है वीडियो दिया हुआ है एक तरीका बटाया इसके बाद आपको दो आपसे खुद करने के लिए बोला जा रहा है सारा का सारा जो है, एक आटमेटिक प्रोसेस है, एक वेब में चल रहा है, वीडियो में, चुकि आपका ये एप में है, इसमें आपके नेट भी काफी कम इक्स्पेंस होते हैं, और साथी साथ सबसे बड़ी बात क्या है, कि आप एक चीज देखे, भिन्ने का जैसे जोडना आ अपने दोनों जब जोडना से सही किया, तो आपके दिल में जो हैनेक तसलिव हाँ यार मैं कि ये सीखा, जो यहाँ नहीं है, अब ऐसे करके हर स्टेप को वीडियो आ रहा है, आपको दो करने के लिए बोला जा रहा है, वही सिखना है, अब ये सिख लिए, अब देखिए याँ प्रैक्टिस टेस्ट, प्रैक्टिस टेस्ट मतलब जो सीखे हैं उसी पे सवार है, ये पहले दिन का है, तो फिर अगर हम पढ़ने की बात करते हैं, तो क्वालिटी स्टेडी की बात करते हैं, वीडियो के एक-एक सवाल को देखो, देखने के बाद दो खुद लेकि जो पढ़ाया गया उसी पे March test का paper तो जो हाँ से आब अगर दुस्य कहीं से नेते है उसे तो पता नहीं है कि आपने पढ़ा क्या है तो इसमे पहला है, आपने राम पढ़ा उसने रहीं के बारे में पुछा तो हर वक्त सरदर्द बना हुआ है तो आप समझ सकते हैं ये हुआ है अब जला चलिए ये तो फ्री कोर्स का आप समझ गए तो मतलब अगर ये लेते हैं तो किसी भी आप इंस्टॉल कर लेते हैं तो किसि भी भी शैप से झाटा जह प्रफितल गडायर मैं आपको पड्चिकुलर मतना एक जमा है प्रकुर्स मोश मिद्गें कर रेङले कोर्स पेमेंट है रेलोरे कोर्स क्या लगता है कि प्रकुष कौर्स चौदा दिन का है साथ दिन की आपकी पूरी classroom and practice test होता है और साथ दिन और के वल practice होता है, क्योंकि आप इससे निकल जाए जब complete हो जाए तो फिर आप ये ना बोलें जो सालों साल से बोल रहे हैं कि मेरा basic कमजोर है चाहे आप UP police की त्यारी कर रहे है चाहे railway की त्यारी कर रहे है आपका जो है math कमजोर है तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा सबसे पहले आपकी basics को सुदारना होगा और ये basics क्या है भी है ये basics है calculation की basics हम जब calculation करते हैं तो कभी जोरना पड़ता है कभी हमें भिन्ने का जोर आता है भिन्ने का गुना आता है दसमलाओं का जोर गुना आता है, हमें वर्गमूल की स्थिती आती है, जैसे समीकरन करना पड़ता है, तो करना मतलब है कि सरली करन की हम देखते हैं, सारी एक्टिविटी उसके वगए आप कोई मैद करी नहीं सकते हैं, गुना करना पड़ता है, दो संख्या का गुना करना पड़ता है, तेजी से गुना करना, यह सारी चीज आपको सिखा रहाता है, क्या लगता है दोस्ते, मेरे को कोई आप कमेंस करके बता देना सेथ, 200 रुपे में कोई इतने सारे चीज़ों को देके पढ़ाता है तो कस इस इस एमाउंट के साथ खाली मैं बता देता हूँ कि मेरी नियत क्या है अत्यांत साफ लूट का बजार नहीं है उसी तरह यूपी पुलिस फुल कोर्स पूरा चीज इन सारे सुविधां के साथ दो महिने का केवल एक हजार उपे है उसी तरह अगर रेल्वे का लेना चाहते हैं चाहे आप ALP कर रहे हैं या आने वाला NTPC करेंगे सब के लिए एक हजार नौसो है शहर में निकलो पता कर लो दोस्त वो भी उननी सो लगा के नहीं क्लास्रूम और प्रैक्टिस टेस्स चाहते हो मॉस्ट वेल्काव और सबसे बड़ी बात आओ सुनलो जो मैंने बोलना भूल गया है ये वीडियो यहां पर डाउनलोड नहीं होता है आपको डाउनलोड करने के जोरत क्या पहले बता दो आप यूट्यूब में डाउनलोड इसलिए करते हो क्योंकि वो फिर वीडियो आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा पता नहीं है मेरे को खुद की वीडियो का ढूनना होता है तो नहीं मिलता है तो लेकिन यहां पे जब आप यहां पी और गनाइज़ है आप जिस दिन से आपको फूलो जैसे बेसिक मैट का या फिर से मैं एक बाद देख लेता हूं तो सारे वीडियो सीरियल यह रहे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है यहां और यहां पे अगर हम क्लासरूम की बात करते जिसमें और य करके उस चैप्टर का उस दिन का जितना है करके जैसे सब्मिट बटन दबाएंगे तो तुरत इसकी एक कौपी वीडियो के साथ साथ के इमेल में आ जाता है तो मतलब समझें ऐसा कहीं नहीं है इसका मतलब एक ही है कि आप वीडियो ना लो और वीडियो लो वीडियो लो त अगर 40 मेंट हैं और उसमें से आप ने 35 मेंट को सही किया, तो दोस्त उसे फिर से देखने की जरूट नहीं, उसको रिविजन करने की जरूट है, तो आपकी email में जो है ये video ekkr करके आते हैं उसके बार आजमें जो कोशिश कियाँ अब उसका है तो फिर आपको पांच math जो इसमें गल्ती है और वही तो आपको करना है न तो ये सुगिधा जो है इसके अज़र है और जैसे यहाँ पर आप करते हैं तो देखते हैं कि यह basic math का यह खुल जाता है और यह basic math का खुल जाने के बाद क्या होता है जरा उसे भी दिख लेते हैं अब जरा मैं एक बात को बताना चाहता हूँ जो पहले बोलते बोलते रह गया था कि यह video download नहीं हो सकते हैं लेकिन जो paid class में हैं उनकी video download अलग तर्ण के से होता है कैसे होता है जरा देखें सपोस आपने age के ओपर classroom में class किया अब उसके बाद क्या होने वाला है आप देखें आप जैसे ही classroom में class करते हैं और यह class करके निकलते हैं मतलब पूरे आपने questions को कर लिया आज के class का समाझ लेजिए कि आपको 20 वीडियो थे या 10 वीडियो थे और उसके साथ 20 पैक्टिसेट लगाना हुआ आपने लगाने के बाद जैसे submit का बटन दबा दिया तुरत क्या हुआ कि email में देखें कैसे पहुंसता है देखें वो वीडियो वाहां डाउनोड नहीं होता है लेकिन यहां देखें यहां पिसका link है और यह दो सवाल है सवाल का जवाब है तो उसमें क्या हुआ कि आपने जो सवाल ने try किया यहां जैसे करते फिर खूलता है कि आपने क्या किया था और सही जवाब क्या है तो इस तरह कर कि ये वीडियो तुकड़े-टुकड़े में आते हैं तो कहने का तातपर्ज क्या है कि भैया पहले जब वीडियो देखके पूरा मैंने सीखा उसमें कुछ गलतिया रह गए थी तो मेरे को वहाँ 20 सवाल था कि फिर से मेरे को रिवीजन करना है तो 20 सवाल को करूँ वो तुम्हें प्रैक्टिस में करना लेकिन जो मेरे को गलती हो गया था उसे सही करना है तो यहाँ पे उसकी रिपोर्ट के साथ सारा कुछ आ जाता है जिससे क्या होता है कि गलती जो हुआ है उसे फिल से ध्यान देने की जोरत होती है साथ में वीडियो भी आ जाते हैं तो देखो ये आप किसी भी एप में अधी तक मेरे को देखने को नहीं मिला ये क्या कि आपको खुश करने के लिए नहीं आप सही में चीजों को कर सके उसके लिए दवस्ता किया गया है और इसे मैं बड़े गर्व के साथ बूलता हूँ और देखे अब देखे एक बेसिक मैट की बात करता हूँ तो केवल दो सुर्थे चार्ज है आप क्या यहां पे पे का बटन दबाया अब दबाने के बाद आपका देखी यह आ गया अब यहां पर अपना नाम देना है, इमेल देना है, फोन नमबर देना है और नेक्स्ट बटन दबाना है अब बोलते हो कि सर मेरे पास तो कोई पेमिन करने की ऑनलाइन की सुनगा ही नहीं है तो बड़ा सिंपल है यार, आपके शहर में निकल जाओ, जो ऑनलाइन में पेमिन करते हैं, उनके पास चले जाओ फिर अपना नाम, इमेल और फोन नमबर भरके, निक्स दबाके उनके हाथ में आज़ दे तो वो अपने यहां से यह पेमिन कर देते हैं तो फिर आपकी क्लास, जब आप पेमिन करते हैं, उसके 6 घंटे के बाद से चला जाता है तो मेरा कहने का मतलब है, क्या हो कि किसी दूर कोने में बैशते हुए हो, वहां भी आप पर सकते हो और सबसे बड़ी बात है, फ्री में परना चाहो, फ्री में परो पैसे देखे, क्लास वूम करना चाहते हो, जो मैंने दिखाया, प्रैक्टिस देना चाहते हो, वो भी करो, वो भी करोगे तो भारत वर्ष के सबसे कम दाम में भारत वर्ष के सबसे कम दमें तो कहने का मतलब है कि मेरी जो इच्छा से एक क्वालिटी एडुकेशन सब के साथ शेयर करने का उसका मैंने कोशिश किया देखिए इस तयारी में आपको एक चीज बड़ावर करना होगा जब भी सवाल है सवाल परते तुरत आप उसके नीचे के आप्शन को देखते हैं फिर डिसाइड करें आपको क्या करेंगे जैसे देखिए एक छाते का अंकित मुल्ले 80 रुपया है जिसको 68 रुपय में बेच जाता है अंकित मतलब लिखा हुआ है और सेल प्राइस के अर्शेट रुपय में गहां से लेता है तो चूट की दर क्या है को चूट देता होगा तभी तो असी रुपय के जगह वह गहां से अर्शेट रुपया ले रहा है अब देखो 15 परसेंट 12 यह लगता है कि यह पटा हो जाती है तो तुरत आप्शन को देखनी कोर्सिस करो अब देखो 15 परसेंट कितना होगा 158 कितना होता है 120 120 मतना बारा रुपया असी रुपया है ना तो एक सुनना है मैंने बोला था दो सुनना चाहिए होता है वह यह पतिसत में तो पंड़ाट 120 है यहां तो एक सुनना तो एक सुनना चीन लेते तो कितना होता है बारा रुपया असी से बारा रुपया घटा है तो आट सब्सक्राइब यही आपका जवाब है तो आप भी समझ सकते कि कितनी जल्दी से होता है ठीक है मैं तो यहां 20-12 लिक्षाट आप क्या लिखने जाओगे इस तरह कुछ नह बसता है ना यह तो जीवन की वो तिजोरी है जिसमें पैसा बचने के बाद लोग धनी होते हैं आपको भी एक गिफ्ट में क्या मिलता है एक नौपली जो आप सपना देखते हैं चलिए अब नेक्स में चलते हैं इस सवाल को देखें राम को एक वस्तू के खरिदने पर अब बोलता है दूसरा स्टेट्मेंट में कि उसे 224 रुपिया तो देखो इसका मतलब क्या हुआ आठ परसेंट जो छूट मिला वो तो पतिशत में आठ था रुपए में कितना है 224 रुपिया है तो बताइए कि वो वस्तू कितना में विक्रह करें कि अंकित मुल्य पर उस इसे अपसें में नहीं ले सकता है चलो पहले हमारा क्या कि 8% बराबर 224 क्यों छूट है क्यों अंकित भैलू के उपर ही अंकित मुल्य के उपर ही छूट दी जाती है तो अगर 8% 224 तो अंकित मुल्य क्या होगा 100% होगा इसको 8% छूट है और 8% बराबर 224 रुपिया है तो फिर अंकित बुल्ले क्या होगा 100% होगा 100% बराबर क्या होगा देखो 224 आठ नीचे चला गया 224 बटे 8 गुना 100 अब अगर हम 8 को काटते हैं 8 से 224 हम काट रहे हैं तो सिंपल है कि हमने 8 से काटा 8 दूनी 16 और बजगिया आपका 6 चे ये 64 हो गया आपका 8 अठ अठ चे 28 को अगर हम 100 से गुना करते हैं तो क्या होता है 2800 होता है तो ये 2800 क्या निकला दोस्त ये 2800 जो निकला है वो निकला आपका MRP ठीक है न यही MRP है ना 2800 MRP है चली हमें समझ में आगया 2800 MRP है अब क्या बोलता है बताईए कि वस्तु को कितना में विक्रे करे कि अंकित मुल्ले पर उसे 8 प्रतिशत लाब हो तो 2800 100 परसंट है ठीक है ना तो 2800 क्या है 100 परसंट है देखो 2800 कि निकला 100 चला गया और 8% मतलब 8% मतलब 108% क्यों MRP को 100 को भी तो लेना होगा इसको ध्यान में रखेंगे आप या तो 2800 के उपर सीधा आप 8% आप जोड़ दें तो भी हो जाएगा और या तो 2800 बटे 100 गुना 108 करें तो भी हो जाएगा 3024 रुप्या होगा अगर आपको ये नहीं करना है तो मैं आउर बता देता हूँ 2800 का या 10% कितना होता है 280 रुप्या 2800 का 10% होता है एक सुनना हटा देंगे तो 280 रुप्या और 1% कितना होगा इसका मतलब 28 रुप्या तो 2% क्या होगा 28 दुनी 56 रुप्या होगा इससे आप 56 रुप्या लेस कर देते हैं ठीक है न तो आपको दस में से चछे गिया चार और आपका 10 में से च्छे गिया चार 7 में से पांच गिया दो 224 रुप्या हुआ तो आप यहां पे 224 रुप्या के साथ 224 रुप्या अगर जोर देते हैं तो कितना हो जाता है दोस्त सुनना सुनना के साथ 24 जोड़े तो 24 ही होगा ठीक है न और 28 के साथ अगर 2 जोड़ेंगे तो 30 होगा तो मतलब वही 3024 उपय जो आया यहां भी आया तो मर्जी आपकी आए कि आप कैसे करेंगे यह भी ठीक है यहां से सिधा आ जा सकते हैं तो यह जादा समझ में आता है अगर आपको यह कम समझ में आ रहा है और दोनों में आपको उतना ही लिखना है जादा कोई रमायान लिखनी की जोड़त नहीं है तो आपको जो सही लगे वैसा ही करें चलिए अब नेक्स सवाल पर चलते हैं अब जरा इस सवाल को देखें यह SSC CHSL 2015 में आया हुआ था एक दुकानदार अपने समान पर लागत मुल्ले से 20% अधिक मुल्ले अंकित करता है मतलब 20% मतलब 100 रुपय का अगर माल है तो 120 रुपया उस पे लिख डालता है और उस पर 5% की च्छू देता है तो उसकी लाप पतिशत क्या है तो देखी यह stay permit method है जिसमें हम कोई text नहीं लिखते हैं और हम money money जो चिसको लिखना है money money दुराते हैं तो चली हम करते हैं 20% अधिक मुल्ले पे था जो उसका कीमत था cost price था उससे 20% तुपकर लिया कि 100 रुपय का माल था उसने उस पे 120 रुपय का लिख दिया और उसमें बोलता है की 5% की छूड़ देता है अगर 5% की छूड़ देता है तो कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर 120 रुपय में 10% का छूड़ देता तो कितना होता 12 रुपया और 5 परसन पे 30 ओ जाएँगा 6 रुपया तो उसने वो 100 रुपय का माल था 20 रुपय का माल था देखिए इसमें हमने जो यह जो आप करते हैं तो यह 14 परसेंट हमने डाल दिया अब देखिए यह जो आप कर रहे हैं यह कभी पांच सेकंड से उपर लगता ही नहीं है और डिस इस दा आप क्या वोगते हैं कि यह है जो स्टे पॉमिट मैथड का है चली एक बार फिर से हम प देता है तो 120 रुपे का 10 परसेंट होगा 12 रुपया तो 5 परसेंट आदा होगा बराबर 6 रुपया अब देखो यहां 20 रुपय कमा रहा था 20 रुपय से 6 रुपय उसने छूट दे दिया तो प्रॉफित हो गई 14 परसेंट चलिए अपने सवाल पर चलते हैं इस सवाल को राम ने लेवल लगे मुल्ले पर यह मुल्ले हो गया है यह दिस वन इस दा एगें यह मुल्ले नहीं होगा दिस वल्द मुल्ले होगा यह टाइपिंग निश्टेकर्स राम ने लेवल लगे मुल्ले पर लेवल लगे मुल्ले मतलब वह एमारपी पर बीस परसेंट की छूट पर एक टीवी खरीदा यदि उसे 30 परसेंट अब देखो 20 परसेंट की चूट थी जिसमें उसने खरीदा बोला कि अगर 30 परसेंट की छूट पर होता तो ठीदा नहीं है 30 परसेंट की चूट अगर मिलती तो तो मतलब कितना ज्यादा मिलता है 20 के जगा 30 मतलब 10 परसेंट ज्यादा मिलता तो उसे 800 रूपे की बचद मुल्लेवान हैं उसके द्वारा खरीदे गए टीवी सेंट का मुल्ले कितना था तो देखो हमने क्या किया 30% की 20% पे तो वो खड़िदा था उसको जितना देना था उसमें 20% छूट मिला था लेकिन 30% मिलता मतलब 10% अगर ज्यादा मिलता तो 800 रुपे उसके बस ते मतलब 800 रुपे उसको पेमेंट नहीं करना परता अब देखो TV का मुले क्या है CDC दीवा किसी भी चीज़ की मुले क्या होता है 100% होता है तो दर्स परसेंट बढ़ाबर 800 100% करने के लिए क्या होगा इसे हमें 10 से गुना करना होगा और उसी तरह अगर इसको दश से गुना करेंगे 800 को भी हम गुना कर देंगे 10 से तो क्या हो जा आएगा तो आठ हजार उसके मुले हो गया तो फिर हमारा आंसर निकल गया और यह कभी भी आपका 5 सेकेंट से जाबर लगता नहीं है फिर से हम देखते हैं बोला गया MRP पे 20% चूट लेबल लगे मुले मतलब MRP पे 20% चूट पर राम टीवी करिकता है और अगर 30% के तो 100% मतलब टीवी का दाम तो 10 को 10 से गुना करते हैं तो 100 होता है 800 को भी 10 से गुना कर दिया तो 8000 हो गया तो आशा करता हूं कि यह सवाल भी आपको समझ में आया होगा और कितने छोटे में और सिंपल में कर सकते हैं देखिए वीदी एक ही है खाली हम स्टेपॉमिक देखते हैं अब जरा इस सवाल को देखें जब एक स्वेटर पर 20% छूट दी जाती है तो 28% का लाव होता है यदि 14% कर दी जाए मतलब छूट को अगर 14% कर दिया जाए तो लाव प्रतिशत कितना होगा तो इसको होगा होगा और question mark होना चाहिए यहाँ पे भी गलती हो चुकी है यहाँ पे question mark होगा anyway तो देखे हमने ये block method को अपनाया है और ये block method में तीन खाने हैं और तीन खाने को भी याद रखना होगा किस खाने पर आपने कौन सा function किया था तो this is the block method तो चली हम इस पे हम देखते हैं पहला क्या बोलता है उसे हम समझ ले कि 20% की छूट दे गई भई तो 100 रुपे का कोई अगर समान होगा 20% छूट दिया होगा तो उसकी किमत कितनी होगी 80 रुपे होगी अब बोलता 28% लाब होगा 28% लाब होगा तो मतलब देखो इसको 1.28 से भागा दे दिया 80 रुपे पे उसने बेचा 20% छूट दी मतलब 100 रुपे का material को उसने 20 रुपे छोड़ दिया 80 रुपे में बेचा देखो इसलिए उपर 20 परसे लिखा 20 परसे चूट था तो 100 रुपे में से 20% छोड़ दिया तो 80 रुपे में बेचा 80 रुपे में बेचने एक 80 रुपे में बेचने के बाद भी उसे 28% लाब होता है तो हमें निकालना क्या है विया हमें निकालना है कि भई उसकी खरीद दाम क्या था तो इस ब्लॉक में हम क्या निकाल रहे हैं खरिक दाम निकाल रहे हैं तो 80 को हमने 1.28 से भागा दे दिया 28 परसेंट लाब देखो 1 जो है कीमत है और ये लाब है तो 1.28 अब देखिए अगर हम 80 को 1.28 से भागा देते हैं तो क्या होगा 8 से दे दिया चलिए ये 10 हो गया 80 हो गया और 8 से जब हम इसे देते हैं तो पॉइंट होगा 8 एक हम 8 होगा और 48 है तो मतलब का क्या हुआ 6,88 और इसे अगर हम 2 से फिर भागा देते हैं ये 5 होता है और ये आपका जो है दो से भागा दिये तो 0.08 हो गया तो कहने का मतलब क्या है कि अब फटा-फट करना है तो हम क्या करते हैं 5 है नीचे देखो 0.08 है इसके लिए 500 हुआ 500 को हम 8 से अगर भागा देते हैं तो ये ही होता है 6,8,48 हुआ तो बजगिया कितना दो बजगिया ये 20 हुआ दो कितना बार जाएगा 8,2,16 बार जाएगा और बचा कितना वही या 4 बचा और अगर हम यहां दसमलाव उतार देते हैं तो ये 40 हो जाता है और ये 5 डाल दिया तो मतलब ये भी 40 हो गया तो ये 62.5 रुपिया ये क्या है खरीदाम है ये पहला घर में है हमने खरीदाम निकाला फिर से बोलता हूं कि देखो 20% छूट दिया था तो 100 रुपे का माल कितना होगा 80 रुपिया 28% लाब हुआ तो खरीदाम निकालने के लिए बेचने के भाव को 1.28 से भागा दे दिया भागा दे दिया तो 62.5 रुपिया निकल गया ये 62.5 रुपिया जो है ये खरीदाम है अब बोलता है कि अगर 14% छोड़ देया जाता तो 100 में से 14 कर लेस करते हैं तो 46 र लिए तो ये 23.5 क्या होता है लाब होता ठीक है ना अब बुला कि लाब की प्रतिशत निकालने के लिए तो हम ये तिसरा खाना लिया लाब प्रतिशत निकालने के लिए देखो ये लाब है ये लाब है और नीचे क्या है क्रेम उल्ले है कि ये लाब कमाया कितना रुपिया लगा के बासाट उप्या पचास पैसा लगा के ठीक है ना और ये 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 कड़िया और जब हमें प्रतिशत को निकालना है तो नेचरेल यहां पे गुना 100 होगा जो छुट चुका है इस 100 से जैसे हमने गुना किया तो 37.6% आपकी प्रॉफित निकल देगी तो देखें यहां में कैलकुलेशन को तो आमिक नहीं कर सकते हैं कैलकुलेशन के लिए ये आपका 15 सेकंड जरूर लेगा ठीक है लेकिन एक बात साथ में साथ ये भी है कि ये ब्लॉक मेथट छोड़के आप कुछ भी अपनाने जाएंगे इतने सहज में नहीं होगा लेकिन ये ब्लॉक कि में लाब क्या होगा तीसरे घर में हमने क्या किया लाब प्रतिशत निकाल दिया तो इसमें तीन ब्लॉक हैं पहला ब्लॉक में हमने खरिक दाम निकाला दूसरे ब्लॉक में हमने जब ये आपका डिसकाउंट डिफरेंट हो गया है तो लाब कितना होगा तीसरे में हमने आप से पतिशत को निकाला तो आशा करता हूं कि इसमें भी कहीं कोई problem नहीं आया होगा और आप इस तरह के block method को मैं क्योंकि आप खुद ही करके देख सकते हैं दूसरे तरह से करते हैं तो खुद करके देख लिजिए जहां text की आप यूज करते हैं तो वहां कितना समय लगता है और यहां कितना समय लगता है तो चीज़ें आपके सामने एकदम clear हो जाएगा कि कौन से methodology को आपको अपनाना है चलिए हम next math पे चलते हैं देखे सवाल को एक दुकांदार एक वस्तू की कीमत उसकी वास्तविक लागत से 30% अधिक नियत करता है मतलब फिक्स करता है तो मत सौ रुपे में किसी चीज़ को खड़ित के लाया वहिया दुकांदार है बेचेगा ना तो उसने 30 रुपे बढ़ा कि उसका दाम 130 रुपे कर दिया बोलता है कि अधि उससे अंकित मुले पर 10% की चूट देता है वहिया 130 रुपे पे अगर 10% चूट देगा तो कितना देग 13 रुपे चूट देगा मतलब यह सुनना को अवटा दो ना 10% मतलब 13 रुपे तो 100 रुपे के माल पे उसने 30 रुपे का फाइदा खोचा हुआ था अब 30 रुपे के फाइदा में उसने 13 रुपे का चूट दे दिया तो अब फाइदा कितना होगा 17% प्रतिसत क्यों दिया, चूंकि 100 के हिसाब से हम चल रहे थे तो सीधा सीधा 17% हम ने लिग दिया फिर से हम बोलते हैं रहो एक दुकांदार एक वस्तु की कीमत उसकी वास्तविक लागस ते 30% अधिक नियत करता है मतलब अधिक फिक्स करता है तो 100 रुपय वस्तू की कीमत था उसने सूचा भैया अम बेच के तो 30 रुपया कमाएंगे तो उसने दाम 130 रुपया रगा लेकिन दिल में डड़वी था कि यार उसमें थोड़ा डिसकाउंट नहीं देंगे तो पब्लिक नहीं लेगा तो उसने बोला कि चलो 10% की छूर दे र इसलिए दाम 130 रखा था जिसमें फायदा 30 रुपया उसको होना था लेकिन 10% डिसकाउंट या 130 का 10% 13 रुपया हुआ तो 30 से 13 घटाया तो अब क्या होगा उसे 17 रुपया ही फायदा होगा ना क्या कि पब्लिक उसको 130 से 13 रुपया कम देगी तो 17 रुपया देगी अब 17 सुन्दर छोटा पांस से 6 सेकंड में होने वाला थोड़ा सा समझ लेते हो बार बार सुन लेते हो तो कोई दिक्कत नहीं होता है जटके से आप भी करते हुआ मत बुर्ना के सवाल नहीं आते हैं कवायते देख लेना जड़ा एक बेक्ती ने मुद्रित मुल्ले पर 16 पुना सबसे पहले देखिए यह जो संख्या है यह संख्या का मान आपको जानना है अभी तो मैंने यहां करके निकाल के दिया है लेकिन आपको याद रखना इसके लिए मैंने एक लिस्ट पहले भी दिया है 16 पुनांग 2 बटे 3 प्रतिसत बराबर होता है 1 बटे 6 अब देखिए होता कैसे है तो अगर कहीं अब क्या करते हैं एक्जाम हाल में भूल गये तो इसो निकालेंगे कैसे 16 तिया 48 दो 50 बटे 3 अब 50 बटे 3 प्रतिशत है प्रतिशत का मतलब होता है कोई भिन्नी के साथ प्र को काटा तो यह 2 हुआ तो एक पुडांग एक एक बटे 6 निकल गया तो मतलब है कि उसमें एक बटे 6 डिसकाउंट दिया अब अगर एक रुपिया कीमत होगा उसमें एक बटे 6 रुपिया डिसकाउंट दे दिया तो गाहक को देना कितना परा था यार तो देखो यह नीचे 6 निकाला यह 6 में से हमने 1 less कर दिया तो फिर क्या हुआ 5 बटे 6 जो है गाहक को देना परा था 5 बटे 6 जो है 5 गाहक को देना परा था अब देखो कितना गाहक को हमने तो निकाल दिया भीया 1 बटे 6 डिस्काउंट था तो हम इसको short cut में क्या करते हैं छे से एक घटाया तो पांच हुआ जे को नीचे लिख दिया पांच बटे छे बड़ाबर डिस्काउट देने के बाद चार सो पचास रुपिया हुआ था यह कब कहा है पांच बटे छे जब हमने एमार्पी पकड़ लिया था एक रुपिया है ठीक है ना एक देखो परसेंटेज में सो होता है विन्य में एक होता है तो हम अगर जानते हैं कि उसकी कीमत अगर होगी मेमार्पी तो उसे क्या करते हैं उलड़ देते हैं देखो पांच बटे छे का ये पांच देखो नीचे चला गिया है उलड़ गिया है और ये छे देखो उपर चला गिया है तो 6 बटे 5 को हम 450 से गुना कर देते हैं, तो 540 हो जाता है, ठीक है, फिर से हम बोलते हैं, एक बेक्ति का मुद्धित मुल्ले 16 कुनांग 2 बटे 3 पतिसर, महासा इसे याद कर लेंगे, 16 कुनांग 2 बटे 3 पतिसर बराबर 1 बटे 6 होता है, कि छूट देने के बाद कोई अब 1 बटे 6 छूट दे दिया, तो भिन्ने में इसकी दाम कितनी होगी, 6 में से 1 घताया 5 और बटे 6, 5 बटे 6 बराबर 450 रुपिया है, तो अंकित मुल्ले कितना होगा, मुद्धित मुल्ले जो है, वह वह एक होगा, एक होने के लिए में क्या करना होगा, 5 बटे 6 गुलट क होगा है, क्योंकि text matter हड़िया है, थोड़ा सा दूस्ते से हमने तरीके में किया हुआ है, तो naturally आप खुश हो जाएंगे, कि ये कितना